तो अपनी यूएफसी फाइट से पहले ही कॉनर McGregor ने मल्टीपल रिकॉर्ड्स तोड़ना स्टार्ट कर चुके हैं। ufc 303 इवेंट के अंदर कॉनर McGregor ऑलमोस्ट तीन साल बाद कमबैक करने वाले हैं और इस फाइट के बारे में डेना वाइट जो कि यूएफसी के प्रेसिडेंट है, उन्होंने ये अपडेट करा है कि ऑलरेडी यूएफसी ने 20 मिलियन डॉलर्स की टिकट सेल कर दी है इस इवेंट के लिए और और भी ज़्यादा टिकट सेल्स होने वाली है और इसके कारण ufc 303 इवेंट एक ऐसा इवेंट बन गया है यूएफसी के अंदर जो कि सबसे ज़्यादा टिकट सेल्स कराए। इनफैक्ट हबीब वर्सेस McGregor वाला इवेंट था, उसको भी यहाँ पर सरपास कर दिया है ufc 303 ने। साथ ही साथ यूएफसी के अंदर क्या क्या हुआ, एमएमए कम्युनिटी के अंदर क्या क्या हुआ पिछले एक हफ्ते के अंदर, सब कुछ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा यूएफसी कॉम्बैट स्पोर्ट्स का ऐसा ही कंटेंट हिंदी में एंजॉय करने के लिए। सबसे पहले बात करते हैं ये जो 20 मिलियन डॉलर्स की यहाँ पर यूएफसी ने अर्निंग करी है, तो 20 मिलियन डॉलर्स बेसिकली यूएफसी ने कमाए हैं अपने टिकट सेल्स करके। जिस एरिना, जिस स्टेडियम के अंदर ये फाइट होने वाली है कॉनर वर्सेस चैंडलर, उसकी यहाँ पर टिकट सेल्स करिए। टी मोबाइल एरिना के अंदर होने वाली है, ऑलमोस्ट पच्चीस तीस हज़ार लोग इस एरिना के अंदर बैठ सकते हैं और उसकी टिकट सेल्स करके ही ऑलमोस्ट ट्वेंटी मिलियन डॉलर्स यहाँ पर कमा लिए हैं यूएफसी ने। और ये अराउंड इंडियन रुपीज़ में डेढ़ सौ करोड़ के अराउंड होता है, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा स्टैगरिंग नंबर है। और ऐसा टिकट सेल्स करके जो प्राइस कमाया जाता है ये बॉक्सिंग के अंदर देखा जाता है और बड़े बड़े स्पोर्ट्स के अंदर देखा जाता है। और एमएमए के अंदर कोई भी इवेंट आज तक ऐसा नहीं हुआ था जिसके अंदर बीस मिलियन डॉलर का टिकट सेल्स से ही जनरेट हो गया होगा। और कॉनर McGregor की ये फाइट फर्स्ट टाइम ऐसा है कि यूएफसी ने भी दो ट्वेंटी मिलियन का मार्क छुआ है। बॉक्सिंग के काफ़ी सारे प्रमोटर्स थे, वो काइंड ऑफ क्रिटिसाइज करते थे कि यूएफसी सिर्फ online pay per view sales करके पैसे कमा सकती है, लोगों को ऐसा टिकट सेल्स करके इतने पैसे नहीं जनरेट कर पाती है, और ट्वेंटी मिलियन मार्क कभी हिट नहीं कराता। इवन McGregor की फाइट जो हबीब के साथ थी उसमें भी सेवनटीन मिलियन डॉलर्स का ही मार्क हिट हुआ था। ये वाला बेंचमार्क भी यहाँ पर एमएमए ने क्रॉस कर लिया और ट्वेंटी मिलियन डॉलर्स का यहाँ पर सिर्फ टिकट सेल्स हुई है इस इवेंट के लिए। मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे लोग इस चीज़ से कंफ्यूज हो रहे हैं, तो मैं आप सबका कंफ्यूजन दूर करता हूँ। ufc 303 ने सिर्फ अभी टिकट सेल्स नंबर उसके बाहर आए। यूएफसी पैसा जो कमाती है वो बहुत अलग अलग तरीके से कमाती है, उसके बहुत सारे तरीके होते हैं कमाने के, लेकिन जो मेजर दो तरीके होते हैं वो टिकट सेल्स करके होती है, जो कि हम सबने अभी देख लिया, टिकट सेल्स के नंबर आ चुके हैं। और दूसरा होता है पेपर व्यू सेल्स। अब पेपर व्यू क्या होता है, बेसिकली आप सब समझ सकते हो आजकल मॉडर्न ज़माना है। अब फाइट सिर्फ वही लोग तो नहीं देखेंगे जो स्टेडियम में बीस पच्चीस हज़ार लोग हैं, वो तो नहीं देखेंगे। उसके अलावा जो वर्ल्ड में कहीं भी बैठे हो आप फाइट्स को एक्सेस कर सकते हो, फाइट को देख सकते हो। तो ऑनलाइन भी यूएफसी फाइट्स को सेल करती है, जो पेपर व्यू मॉडल के हिसाब से वो सेल करती है। हालांकि इंडिया के अंदर पेपर व्यू मॉडल नहीं होता, सब्सक्रिप्शन हम सोनी लिव वगैरह का देख लेके उसके अंदर देख पाते हैं। बट यूएसए और यूरोप के अंदर यूएफसी यहाँ पर पेपर व्यू मॉडल के हिसाब से फाइट्स को सेल करती है। सत्तर डॉलर के अराउंड हर इवेंट को वो सेल करती है और उससे वो पैसा कमाती है। और ये यूएफसी की अर्निंग का सबसे मेजर शेयर होने वाला है। और जो हबीब वर्सेस McGregor वाली फाइट थी उसकी ऑलमोस्ट 2.2 2.3 मिलियन pay per view buys हुए थे उस इवेंट की, जो कि यूएफसी की हिस्ट्री का सबसे ज्यादा सोल्ड पेपर व्यू इवेंट था। और जो ufc 303 इवेंट है Michael Chandler versus Conor McGregor, इसके पेपर व्यू सेल्स का नंबर अभी नहीं निकल गया है, क्योंकि फाइट के क्लोज जाने पे ही बहुत सारे लोग पेपर व्यू खरीदते हैं और फाइट के बाद ही ये पेपर व्यू नंबर्स निकल के आते हैं और कभी कभार नहीं भी निकलते हैं, लोग गेस लगाते हैं।
तो डेफिनेटली यहाँ पर ये चीज़ है ufc 303 का सिर्फ टिकट सेल्स नंबर आया है और टिकट सेल्स में डेफिनेटली इसने ufc 229 को बीट कर दिया, बट पेपर व्यू नंबर्स अभी हमारे पास नहीं है और वो फाइट के बाद ही हम सबको पता चलेंगे। डेफिनेटली भाई यहाँ पर इस इवेंट की पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा है, बट मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि ये ufc 229 को बीट नहीं कर पाएगी। मुझे ऐसा लगता है कि 1.6 टू 1.8 मिलियन पेपर व्यू बाइज हो सकते हैं इस इवेंट के एट मैक्स, इससे ज़्यादा ये इवेंट नहीं जाएगा और मुझे नहीं लगता कि ufc 229 को बीट कर पाएगा। बाकी आप सबका इसके बारे में क्या ओपिनियन हो मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो भाई ये तो रही ufc 303 pay per view event के बारे में। अब इसके अलावा एक और अपडेट यहाँ पर डेना वाइट ने बहुत इंपॉर्टेंट दी है कि यूएफसी का जो एपेक्स कार्ड्स होते थे, यूएफसी वेगस कार्ड्स जो होते थे, वो अब बंद होने वाले हैं कुछ टाइम में। हम सबको पता है कोविड के टाइम पे यूएफसी एक नए टाइप ऑफ इवेंट्स लेके आई है। पहले तो आप सबको ये समझना पड़ेगा यूएफसी में तीन टाइप्स के इवेंट होते हैं। एक जो सबसे बड़े नंबर्ड इवेंट जैसे ufc 303, 304, ufc 300, वैसे वो पेपर व्यू कार्ड्स होते हैं। उसके अलावा यूएफसी फाइट नाइट कार्ड्स कराती है जो कि एक स्मॉलर कार्ड होता है, स्मॉलर एरिना में होता है, बट एक एरिना के अंदर होता है, उसके अंदर फैंस होते हैं। उसके अलावा यूएफसी एक वेगस कार्ड कराती है जो कि यूएफसी लास वेगस जो परफॉर्मेंस इंस्टीट्यूट है उनका उनका जो हेडक्वार्टर्स है उसके अंदर एक ऑक्टागॉन होता है, उसके अंदर फाइट्स कराती है। अब ये वाला सिस्टम उनको ये इसलिए लाना पड़ा था क्योंकि कोविड के टाइम पे आप बाहर एरिनाज में जा नहीं सकते थे, लोग आ नहीं सकते थे देखने के लिए, तो उन्होंने ये यूएफसी के एपेक्स कार्ड्स लेके आए थे। 2020 के अंदर कोविड था और वो एक नेसेसिटी थी, यूएफसी ने उस चीज़ को कंटिन्यू करा। इनफैक्ट कोविड के टाइम पे यूएफसी और एमएमए एक फर्स्ट ऐसा स्पोर्ट था जो कि वापस आया था, फाइट्स रिज्यूम हुई थी यूएफसी के सबसे पहले। किसी भी स्पोर्ट में इतनी जल्दी रिज्यूम नहीं हुआ था फाइट्स जितनी जल्दी यूएफसी के अंदर हुआ था, क्योंकि यूएफसी ने अपना एपेक्स कार्ड यहाँ पर बनाया था और एपेक्स के अंदर ही अपनी फाइट करा दी थी। बट अब डेना वाइट ने ये अनाउंस करा है कि क्योंकि अब सब जगह से रिस्ट्रिक्शंस हट चुकी हैं, अब वो ऐसी सिटीज़ के अंदर फाइट कराएंगे जैसे last week UFC Saint Louis हुआ था, वो कोई पेपर व्यू इवेंट नहीं था बट एक बहुत बड़ा इवेंट था, उसमें एरिना था, उसमें स्टेडियम के अंदर लोग आए हुए थे। तो डेफिनेटली अब वैसे कार्ड्स होंगे, यूएफसी के फाइट नाइट्स कार्ड होंगे डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ में यूएसए के अंदर और फॉरेन में भी होंगे, बट ये यूएफसी के एपेक्स कार्ड धीरे धीरे खत्म हो जाएंगे पूरी तरीके से। पर्सनली भाई ये यूएस वाले ऑडियंस को ज़्यादा इफेक्ट करेगा क्योंकि उनके सिटीज़ के अंदर अगर इवेंट होगा तो वो जाके अटेंड भी कर पाएंगे। हम सबको उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा क्योंकि ऑब्वियसली हम तो सारे फाइट्स को ऑनलाइन ही देखने वाले हैं। बट ये रहेगा कि जब स्टेडियम में एरिना होता है और कोई बहुत बड़ा इवेंट पेपर व्यू नहीं भी होता है, कोई बहुत बड़ी सिटी में होता है जैसे बॉस्टन वगैरह में होता है, तो उस इवेंट के अंदर फाइट्स भी अच्छी डालती है। बड़े सिटी के अंदर होगा तो यूएफसी एज अ फोर्स्ड होगी कि एक बड़ा इवेंट और एक बड़ा फाइटर भी उसके अंदर डालेंगे, तो ओवरऑल कार्ड्स का जो क्वालिटी होता है वो भी इंप्रूव हो जाएगा। मल्टीपल इवेंट्स कराने के कारण काफ़ी सारे बैड कार्ड्स भी आ जाते हैं बीच में, तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें भी सॉल्व हो जाएंगी मुझे ऐसा लगता है। बाकी क्या आप सब यूएफसी के एपेक्स कार्ड्स को मिस करोगे कि नहीं करोगे मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और क्या ufc 303 जो Michael Chandler versus Conor McGregor event होगा, क्या वो ufc 229 को बीट कर पाएगा, वो भी मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। टिल then video पसंद आएगा तो इसको लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.